वेलकम गाइस, अभी हम लोग बात करने वाले हैं moving coil galvanometer के बारे में। जो भी पढ़ाएंगे उसका बेस्ट pdf notes आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे उसका लिंक, और वहां से आप नोट्स कर सकते हो। ठीक है, तो सिर्फ और सिर्फ आपको ध्यान देना है समझने के ऊपर। ठीक है, लास्ट टॉपिक ही है, इसके बाद वाले टॉपिक में ऐसे, आ, galvanometer को आमीटर और वोल्टमीटर में कन्वर्ट करना भी बतला देंगे। चलो ठीक है, आप समझो पहले, यही है galvanometer. ठीक है, ठीक। अच्छा, इसमें क्या होता है कि यहाँ से एक वायर कनेक्ट करके बाहर निकाला जाता है, यहाँ से एक वायर, और मान लो अगर यहाँ से एक वायर निकाले, यहाँ से निकाले, ला करके बैटरी में कनेक्ट कर देंगे तो क्या होगा, करंट पास करेगा, जिसकी वजह से इसमें डिफ्लेक्शन दो होगा, और यही डिफ्लेक्शन बताएगा कि हाँ भाई इतना करंट आ रहा है या इतना करंट आ रहा है। ठीक है, अब ये किस तरीके का बना होता है, इसके अंदर में हमको साफ-साफ नज़र आ रहा है वैसा ही फोटो जैसा कि एनसीईआरटी में बना हुआ है फोटो। ठीक है, लेकिन इसी चीज़ को हम यहाँ पे से तो नज़र आएगा नहीं, हम कोशिश करेंगे इसका वीडियो अलग से बना करके डालने का। ठीक है, तो चलो देखो समझते हैं हम लोग क्या है moving coil galvanometer. तो जो भी पढ़ाएंगे उसको बहुत बेहतरीन ढंग से उसका नोट्स दिया गया है, उसी तरीके से लिखना है कॉपी में आपको, वो अच्छा तरीका है लिखने का। ठीक है, हम सिर्फ समझाने पे ध्यान देते हैं। देखो, moving coil galvanometer एक ऐसा डिवाइस है जो कि वर्क करता है क्या, किस प्रिंसिपल पर। तो अगर किसी करंट कैरिंग कॉइल को आप मैग्नेटिक फील्ड में रखोगे तो वो करंट कैरिंग कॉइल पर टॉर्क लगता है, और टॉर्क लगने से वो घूमता है, है कि नहीं। बस इसी कॉन्सेप्ट पर काम करता है कौन, moving coil galvanometer. Current carrying coil को मैग्नेटिक फील्ड में रखेंगे तो उस पर टॉर्क लगेगा, जितना ज़्यादा करंट होगा उतना ज़्यादा टॉर्क लगेगा, यही कॉन्सेप्ट है बस। ठीक है, यही प्रिंसिपल है इसका। तो समझते हैं पहले इसका कंस्ट्रक्शन वगैरह करते हैं और बारीकी से आपको बताते हैं कि क्या कॉन्सेप्ट है आखिर moving coil galvanometer का। ठीक है, तो फोटो हो सकता है अच्छा ज़्यादा ना बने, लेकिन एक्सप्लेन हम आपको अच्छे तरीके से कर देंगे। ठीक है, तो ये इस तरीके से ये हो गया। एक मैग्नेट जनरली रखा जाता है नॉर्थ और साउथ, ठीक है, उसके अंदर भी है ऐसे करके। अच्छा, उसके बाद क्या किया जाता है कि यहाँ पर एक सिलेंड्रिकल शेप में, सिलेंडर के शेप में, यानी कि इस तरीके का ना, ऐसे करके ये, जैसा कि आपने कभी-कभी देखा होगा स्पीकर के पीछे का जो मैग्नेट होता है ना, ठीक है, स्पीकर के पीछे ऐसे सर्कुलर मैग्नेट होता है, इसमें यहाँ पे बीच में एक गोल जैसा इस तरीके का सॉफ्ट आयरन का इतना बड़ा सिलेंडर टाइप का रहता है। ठीक है, अच्छा, और वो जो सिलेंडर रहता है ना, तो वो मैग्नेट का ताकत को बढ़ा देता है। अगर ये सिलेंडर के अन-, ये, ये जो, आ, ऐसा मैग्नेट जो है रहता है स्पीकर के पीछे में, इस मैग्नेट को आप ऐसे अगर सिंपली किसी चीज़ में लोहा में सटा करके देखोगे ना, तो उतना ज़्यादा ताकत से नहीं चिपकेगा। लेकिन अगर इसके अंदर वो गोल वाला ऐसे करके डाल दिए अब अगर क्या बोलते हैं इसी मैग्नेट को ले करके सर्कुलर मैग्नेट को लोहा के पास चिपका होगा तो बहुत तगड़ा चिपकता है, ठीक है। तो ये क्या करता है ना, मैग्नेटिक फील्ड का ताकत को भी इस बढ़ा देता है, जिसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे कैसे बढ़ा देता है magnetism मैटर, जो अगला चैप्टर है ना उसमें हम लोग को पढ़ना है, फेरोमैग्नेटिक मटेरियल वगैरह कैसे क्या क्या सारा चीज़ जानेंगे, ठीक है। चलो ठीक, यहाँ पे अभी बात करते हैं, ये मैग्नेट ये मैग्नेट यहाँ पर उसी वही जो ये जो बीच में सिलेंडर है ना, वैसे ही यहाँ पे सिलेंडर इतने भर का ऐसा इतना छोटा सा टुकड़ा काट लिए, यहाँ पे ऐसे रखा हुआ। अब उसके बाद क्या किया जाता है, इसके ऊपर इस तरीके से क्या बोलते हैं मतलब ऐसे करके कॉइल लपेटा रहता है, ठीक है। जैसे अगर यही इतना सही यही सिलेंडर है तो इस सिलेंडर के ऊपर क्या किया भाई, इस तरीके से कॉइल लपेट दिए, ठीक है। कॉइल लपेट करके इसको यहाँ पर रख दिए, ठीक। तो यहाँ पर ये इस तरीके से गोल ऐसा ये हो गया, और इसमें क्या किए भाई हम ऐसे कॉइल लपेट दिए, ठीक है। अब उसके बाद क्या किए कि इसको, अब कॉइल है तो ढेर सारा टर्न भी होगा, ठीक है। अच्छा, इसी चीज़ में बस क्या किए हैं, ऐसे करके ऐसे करके लपेटा हुआ है कॉइल, बस और कुछ नहीं है, लपेट दिए और लपेट करके इसको यहाँ पे रखे हुए हैं। और इसको क्या किए, इसमें ना एक इस तरीके से सर्कुलर स्प्रिंग ऐसे करके लगा दिए, ठीक है। तो सर्कुलर स्प्रिंग भी लगा हुआ है ऐसे करके। अच्छा, सर्कुलर स्प्रिंग लगाने से क्या है कि अगर क्या बोलते हैं, मान लो जैसे कि ये घूमेगा ना, इस तरीके से एडजस्ट किया गया है इसको कि अगर ये हल्का सा भी घूमेगा ना तो क्या होगा कि ये इस तरीके से अगर घूमता है तो ये कॉइल जो है इस तरीके से ऐठा जाएगा, नहीं मुड़ेगा थोड़ा सा, इसमें स्प्रिंग लगा हुआ है, ये कॉइल है ऐसे, और इसमें क्या किए हैं, फंसा दिए हैं ऐसे सर्कुलर वाला स्प्रिंग, ताकि जैसे कि अगर ये घूमेगा फिर छोड़ेंगे तो वापस स्प्रिंग के वजह से ऐसे हो जाएगा, ठीक है। जैसे इसमें कॉइल लपेटा हुआ है, अच्छा इसको हम हल्का सा भी स्प्रिंग लगा हुआ है ना, ये सर्कुलर वाला स्प्रिंग, उसको ऐसे घुमा दिए, अगर इस लोहा वाला जो है इसको अगर ऐसे घुमा दिए और छोड़ेंगे तो वापस फिर आ जाएगा, क्योंकि इसमें स्प्रिंग लगा हुआ है, तो वापस उसको अपने जगह पे कर देगा, है कि नहीं। अच्छा चलो अब आगे बात करते हैं। इसमें क्या है, एक निडल इस तरीके से ऐसे करके पॉइंटर ये जोड़ दिए। ये जो क्या कहते हैं galvanometer जो है ना वो वाला, उसमें हम साफ साफ देख रहे थे तो ऐसे ही किया हुआ है। ये ऐसे करके कॉइल है तो कॉइल के सीधा एकदम परपेंडिकुलर में ऐसे करके एकदम बिल्कुल पॉइंटर दे दिया गया है, ठीक है। अच्छा अब क्या है कि कुछ नहीं, यहाँ पर क्या कहते हैं रीडिंग के लिए ये डाटा दिया हुआ है, जैसा कि आप अभी देखे ही होंगे।
ना, जैसा कि इसमें है ना भाई, यहाँ पर ये देख रहे हो ना, रीडिंग के लिए सारा चीज़ तो है ही इस तरीके से किया हुआ galvanometer. और अंदर में अगर नज़र आता तो ऐसे करके आपको दिखाने का अगर कोशिश करें तो अंदर में जो है ना, यहाँ पर रुको, देखा देखो आप, अंदर में क्या आते हैं इसके जो है, यहाँ पर देखोगे तो ये देखो अंदर में है ना कॉइल, यहाँ पर दिख रहा है किस तरीके से इसे मोड़ा हुआ है कॉइल, लोहा ऐसा वही चीज़ है कि नहीं, ठीक। और क्या है तो ज़रा ध्यान दो बढ़िया से, तो ये सॉफ्ट वाला आयरन भी है उसमें और ये यहाँ पर कॉइल भी है लगा हुआ। और ये जो कॉइल इस तरीके से लपेटा हुआ है ना, उसके ठीक एकदम ऐसे परपेंडिकुलर में ये निडल है, है कि नहीं। अच्छा, अब बात बाकी इधर और इधर से जो है वो मेरा ऐसे करके और ऐसे करके जो है मैग्नेट हो गया। हम्म, तो ठीक है, इसको अब रख देते हैं। अच्छा, बात करते हैं। तो यहाँ पर रीडिंग करके ऐसे करके दिया गया है, आप पा-, पाँच है, दस है, बीस है, तीस है, चालीस है, पचास है, साठ है, सत्तर है, ऐसे जो भी है अपना दिया गया। अच्छा मान लो, ठीक है। अब वहाँ के बाद यहाँ पे देखते हो कि यहाँ जीरो जीरो करके कर दिया गया था और इधर भी आ, इधर हो गया क्या बोलते हैं दस है, बीस है, तीस है, और इधर मान लो यहाँ दस है, बीस है, तीस है, इस तरीके से इधर होगा तो इधर करंट ऐसे पास करेगा तो इधर घूम गया, मान लो ऐसे पास किया तो इधर घूम गया, और जितना डिग्री घूमेगा उससे हमको पता चल जाएगा करंट के बारे में। तो चलो देखो अब यहाँ पे क्या क्या कॉन्सेप्ट लगाते हैं। ये जो कॉइल इस तरीके से इसमें लगाया गया है, इसी अब ये तो कॉइल है करंट कैरिंग कॉइल, और ये तो मैग्नेट है तो मैग्नेटिक फील्ड में है, बहुत सिंपल है। तो इस कॉइल से दो गो वायर मान लो ऐसे करके निकाला गया और यही वायर के लिए दो गो स्लॉट दिया गया है इसमें, नहीं यही जो है ना ये और ये, यही दोनों स्लॉट है। इतनी दोनों में से ऐसे वायर को जोड़ेंगे, ला के बैटरी में कनेक्ट कर देंगे तो जितना करंट पास करेगा उतना ये घूमेगा, ठीक है। अच्छा चलो देखो अब, तो अब क्या हो गया इसमें कि यहाँ पे अगर करंट देंगे तो यहाँ से करंट इसमें पास करेगा तो करंट कैरिंग कॉइल, ये करंट कैरिंग कॉइल और कहाँ रखा हुआ है भाई, मैग्नेटिक फील्ड में। इस तरीके से मैग्नेटिक फील्ड होगा, नॉर्थ से निकलता है और साउथ के तरफ मैग्नेटिक फील्ड जाता है, है कि नहीं। तो ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड है तो इस मैग्नेटिक फील्ड में अगर कोई करंट कैरिंग कॉइल रखा हुआ है तो उस पर क्या लगेगा, टॉर्क लगेगा। तो जैसे ही टॉर्क लगेगा तो टॉर्क लगने से ये कॉइल क्या होगा, ऐसे करके घूमेगा। तो जैसे मान लो ये यहाँ है, ये इस पर ये कांटा है और ये इस पर यहाँ पे क्या है, कॉइल लपेटा हुआ है, तो ये करंट कैरिंग कॉइल और मैग्नेटिक फील्ड में रखा हुआ है, तो इस पर टॉर्क लगने से ये कॉइल क्या होगा, कॉइल ऐसे है ना, ये वाला है ना कॉइल ऐसे करके, तो ये कॉइल क्या होगा, ऐसे करके घूम जाएगा। यहाँ पर इस पर ऐसे करके तार लपेटे हुए हैं तो ये कॉइल क्या होगा, ऐसे करके घूमेगा। तो घूमेगा तो करंट जब तक पास कर रहा है तब तक ये क्या होगा, पॉइंटर के साथ ऐसे करके घूमा। फिर जैसे अगर करंट ऑफ कर दिए तो क्या होगा, अब स्प्रिंग इसको क्या करेगा, वापस अपने जगह पे, वापस अपने जगह पे लेके आ जाएगा। करंट है तो करंट कैरिंग कॉइल यहाँ रखा हुआ तो उस पर टॉर्क लगेगा, टॉर्क लगने से ये ज़बरदस्ती स्प्रिंग है तब भी ज़बरदस्ती जैसे कि हम लोग अपने हाथ से घुमा देते वैसे ही क्या करेगा, टॉर्क इसको ऐसे करके घुमा देगा। तो पॉइंटर मेरा यहाँ से क्या होगा, पॉइंटर जो यहाँ पर है तो यहाँ से पॉइंटर क्या हो जाएगा, घूम करके ऐसे करके यहाँ आ जाएगा। फिर जैसे करंट बंद हुआ तो अब टॉर्क नहीं लगेगा कॉइल पे, तो स्प्रिंग अपना काम करेगा, इसको वापस लेकर के आ जाएगा, है कि नहीं। और जैसे जिस स्थिति में जब ये यहाँ जाकर कैसे करके रुकेगा, बता रहा होगा कि हाँ भाई 20 एम्पियर का करंट हो रहा है, उस वक्त क्या होगा, इधर से लगने वाला जो टॉर्क है, जो करंट की वजह से जो टॉर्क लगा इधर, और स्प्रिंग भी तो इधर से चाह रहा होगा ज़बरदस्ती घुमाना, तो स्प्रिंग का इधर से ना, स्प्रिंग भी चाहता होगा कि नहीं हम वापस इधर घुमा दे, और करंट चाहता है कि हम इधर से इसको इधर टॉर्क दे दे। तो करंट के द्वारा जो इधर लगने वाला टॉर्क है और स्प्रिंग जो उल्टा घुमाना चाह रहा है टॉर्क, वो दोनों बैलेंस हो जाएगा, बराबर हो जाएगा, तब ना ये यहाँ पे मान लो आकर के ऐसे करके रुक गया। खैर यही सब कंसेप्ट वगैरह है, थोड़ा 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 करके हम लोग अभी चर्चा करेंगे, ठीक है। हल्का सा कैलकुलेशन है, कोई ख़ास है नहीं। तो यहाँ पर देखो जो टॉर्क लगेगा करंट के वजह से, या करंट कैरिंग कॉइल में जो टॉर्क लगता है, टॉर्क का फॉर्मूला क्या होता है, M, M cross, M cross B, यानी कि क्या, M B sine theta torque लगता है ना। अच्छा, अब यहाँ पे जो टॉर्क लगेगा, एक बात ध्यान रखना है, ये टॉर्क अपने आप में मैक्सिमम टॉर्क होगा और टॉर्क का मान होगा एम बी साइन, या थीटा है ना, थीटा के जगह पे यहाँ पे अभी हम लोग 90 डिग्री लेंगे। क्यों 90 डिग्री लेंगे, तो देखो जा, आप जरा सा इसके अंदर में एक सिलेंड्रिकल, आ, क्या बोलते हैं वो सामान रखा गया है ना, तो वो सिलेंडर जो है ना वो एक सॉफ्ट आयरन है, यानी कि आ, बोला जाए तो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल, जिसके बारे में आगे हम लोग को magnetism एंड मैटर में पढ़ना है, ठीक है। तो ये क्या करता है कि यहाँ पर जैसे ये नॉर्थ पोल है और ये क्या है, साउथ पोल है, और कॉइल तो बेचारा ऐसे है, कॉइल क्या है मतलब ये गोल है, तो कॉइल इस पर इस तरीके से ऐसे करके लपेटा हुआ है, और ये कॉइल के सीधा में इधर कौन हो गया, एरिया वेक्टर ना। आखिर ये, ये जो बना है फार्मूला, ये फार्मूला कैसे बना है भाई, ये फार्मूला तो बना है एम का मतलब क्या होता है, N I A B sine theta. यहाँ पर ये जो थीटा होता है ये तो एरिया वेक्टर और मैग्नेटिक फील्ड के बीच का एंगल होता है ना, तो एरिया वेक्टर किधर हो गया, ये जो कॉइल है कॉइल के सीधा परपेंडिकुलर एरिया वेक्टर। अच्छा, रही बात मैग्नेटिक फील्ड की, तो देखो मैग्नेटिक फील्ड ऐसे इंटर करेगा, इधर मैग्नेटिक फील्ड जाएगा, ठीक है। अच्छा, जैसे कि इस पर टॉर्क लगेगा तो अभी देखो तो मैग्नेटिक फील्ड कैसे है, इधर से इंटर किया, इधर से गया अगर, तो मैग्नेटिक फील्ड ऐसे, एरिया वेक्टर ऊपर परपेंडिकुलर 90 डिग्री हुआ ना। अच्छा ठीक है, ये क्यों ऐसा संभव हो पा रहा है? ये इसीलिए ऐसा हो रहा है क्योंकि ये जो सॉफ्ट आयरन का इस्तेमाल किए हैं, अगर सॉफ्ट आयरन का इस्तेमाल नहीं करते ना तब तो फिर यहाँ से निकलता और सीधा यहाँ चला जाता। कोई भी अगर लोहा हुआ, लकड़ी उकड़ी, कोई और चीज़, लक, लोहा बोलते हैं, कोई लकड़ी अगर इस्तेमाल करते कोई या प्लास्टिक वगैरह, तो यहाँ से मैग्नेटिक फील्ड सीधा ऐसे जाता, तो ऐसे जाता फिर ऐसा हो जाता, तो ऐसा बार बार ऐसे होता या ऐसे ऐसे होता, कोई ठीक नहीं था। यहाँ से निकलता मैग्नेटिक फील्ड लाइन से ऐसे घूम करके भी जा सकता था, यहाँ से मैग्नेटिक फील्ड लाइन ऐसे भी जा सकता था, ऐसे भी जा सकता था, ऐसे भी जा सकता था, तो मुड़ करके जाता। देखते ही होगे मैग्नेट रहता है नॉर्थ साउथ, तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन ऐसे राउंड करके चलता है ना, तो सीधा कभी रहता नहीं। तो जब सीधा रहेगा नहीं तो परपेंडिकुलर कैसे बनेगा भाई? तो परपेंडिकुलर होना ज़रूरी है, उससे टॉर्क मेरा मैक्सिमम से मैक्सिमम आएगा। तो अब यहाँ पर है, अब सोच रहे होगे क्या भाई कि जब इसमें करंट चलेगा कॉइल में, तो करंट चलने से तो कॉइल तो मेरा घूम जाएगा, तो जैसे ही कॉइल घूमेगा तो घूमने के बाद क्या होगा देखो ज़रा सा, जैसे कि ये गोल गोल है, अब मान लो क्या बोलते हैं कॉइल ऐसे हो गया। अब पूछोगे क्या कि बोलोगे क्या कि सर अब तो क्या बोलते हैं इधर हो गया, अब तो क्या बोलते हैं इस वाले मैग्नेटिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड ऐसे है और एरिया वेक्टर मेरा इधर है, अभी तो 90 डिग्री नहीं हो रहा है। तो ऐसे कंडीशन में जो दूसरा मैग्नेटिक फील्ड है जो कि यहाँ से ऐसे करके सीधा ऐसे करके पास कर रहा होगा, इसके परपेंडिकुलर हो जाएगा अभी। हम्म, तो क्या हो जाएगा ये, अब कॉइल ऐसे है, तो उसी तरीके से, से अगर बार बार अगर कॉइल घूम भी रहा है ना, तो यहाँ पर अगर ऐसे करके बात करें तो अगर मान लिया जाए कॉइल ऐसे हो गया, अब बोलोगे क्या कि सर पॉइंटर तो अभी यहाँ पर है, ठीक है, अभी इधर है, तो जिधर पॉइंटर है उधर ये एरिया वेक्टर हो गया। कॉइल के सरफेस पे, कॉइल के सरफेस पर सीधा परपेंडिकुलर एरिया वेक्टर होता है, तो ये एरिया वेक्टर इधर है। तो अब भाई तो यहाँ पर से देखेंगे ना, क्या बोलते हैं नॉर्थ है अगर ये साउथ है ऐसे करके, तो अभी जो मैग्नेटिक फील्ड है, अभी मैग्नेटिक फील्ड ये वाला के हिसाब से देखो आप, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड तो यहाँ भी ऐसे भी रहेगा, ऐसे भी रहेगा, ऐसे मतलब क्या बोलते हैं रेडियल मैग्नेटिक फील्ड बनेगा, ठीक है, ऐसे करके ऐसे करके ऐसे करके ना, ऐसे करके ऐसे करके। तो रेडियल मैग्नेटिक फील्ड बनने का मतलब हो गया कि अगर जब कॉइल ऐसे होगा, जब कॉइल इधर आया तो इस ये वाला मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जो है इतने से ना मैग्नेटिक फील्ड यहाँ से और यहाँ से ऐसे करके कॉइल के थ्रू पास कर रहा है, तो ये मैग्नेटिक फील्ड हो गया डायरेक्शन और ये एरिया वेक्टर परपेंडिकुलर। जब ये कॉइल यहाँ से घूम करके, मान लो यहाँ से घूम करके ये कॉइल जब ऐसे होगा, अगर ऐसे होगा ये कॉइल, ठीक है, तो उस वक्त एरिया वेक्टर, ये एरिया वेक्टर और ये यूँ कहें कि पॉइंटर, ये तो इधर है। अभी हम लोग ये वाला क्या बोलते हैं देखेंगे मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है। तो इस मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर हो गया। जब कॉइल ऐसे हुआ, एरिया वेक्टर इधर है, तो इस मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर हो गया। जब कॉइल क्या बोलते हैं, मान लो ऐसे होगा, ऐसे होगा तो एरिया वेक्टर इधर है, यहाँ पे से जो मैग्नेटिक फील्ड जाएगा इसके ठीक एरिया वेक्टर परपेंडिकुलर होगा। तो कॉइल जब घूमते रहेगा ना तो फिर बार बार एरिया वेक्टर क्या बोलते हैं, मैग्नेटिक फील्ड जो है ना कॉइल से ऐसे करके पास कर रहा है, वो कॉइल के सामने से जितना मैग्नेटिक फील्ड पास कर रहा है उसके एरिया वेक्टर परपेंडिकुलर बार बार। तो हमेशा जो है ना मैग्नेटिक फील्ड और एरिया वेक्टर के बीच 90 डिग्री ही एंगल रहेगा। अगर हम लोग क्या बोलते हैं उस सॉफ्ट आयरन के बजाय कुछ और दूसरा मटेरियल इस्तेमाल कर लेते हैं ना, तो वो अपने अंदर से मैग्नेटिक फील्ड को जाने ही नहीं देता। फेरोमैग्नेटिक मटेरियल का ये प्रॉपर्टी होता है कि अंदर से मैग्नेटिक फील्ड को पास करने देता है, जिस कारण से आ, क्या बोलते हैं ये जो है मैग्नेटिक फील्ड का अमाउंट भी बढ़ जाएगा, तो ज़्यादा सपोर्ट रहेगा। जितना ज़्यादा तक कम, कम करंट में भी मैग्नेटिक फील्ड का अमाउंट यहाँ पे बढ़ा रहेगा तो टॉर्क ज़्यादा महसूस होगा, आराम से घूमेगा, ठीक है। तो ये इतना है, ठीक है। यानी कि इसी चीज़ को अगर बोला जाए तो यहाँ लिख सकते हैं एन आई ए बी साइन क्या 90 डिग्री, रेडियल मैग्नेटिक फील्ड बनाता है ये इस तरीके से सॉफ्ट आयरन कोर, ठीक है। तो galvanometer में सॉफ्ट आयरन कोर का क्या यूज़ है, अगर कभी क्वेश्चन में रहा तो बता सकते हैं, to make radial magnetic field ना, to generate radial magnetic field, ऐसे करके बोल सकते हैं। तो ये साइन 90 है, तो ये साइन 90 क्या हो गया 1, तो अब टॉर्क मेरा मैक्सिमम लगेगा एन आई ए बी, ठीक है। अगर ये सॉफ्ट आयरन नहीं होता तब, तब तो फिर क्या होता है, अगर सॉफ्ट आयरन जो है सिलेंड्रिकल शेप का वो नहीं होता तब, तब तो फिर क्या करते, तब तो यहाँ पे साइन थीटा होता और यहाँ पे एक टर्म बच जाता साइन थीटा ना, फिर उसको हमको ढो के लेके जाना पड़ता आगे। तो रे सिलेंड्रिकल इस्तेमाल किए, टॉर्क मैक्सिमम हो गया, ये 1 हो गया। अब यहाँ के बाद कैलकुलेशन बहुत आसान है, देखो तुरंत हो जाएगा, अब 5-10 मिनट भी नहीं लगेगा। देखो अब टॉर्क है इतना, अब क्या बोलते हैं टॉर्क जब इतना लगा करंट के वजह से, तो जैसे ये इधर ऐसे करके घूम गया होगा तो उस समय जब मैं तो यहाँ घूम के रुक गया, उस वक्त रुक गया, उस वक्त क्या हो रहा होगा कि स्प्रिंग भी तो तना गया होगा बिल्कुल, वो भी तो चाह रहा होगा कि इधर काउंटर टर्क लगाएं, जो करंट के वजह से, करंट कैरिंग कॉइल के वजह से टॉर्क इधर लगा, अब यहाँ पे आके रुक गया, इस वक्त इधर से स्प्रिंग भी टॉर्क लगा रहा होगा, तो स्प्रिंग का इधर का टॉर्क और करंट के वजह से कॉइल में जो इधर टॉर्क लग रहा है मैग्नेटिक फील्ड की वजह से इधर का टॉर्क, दोनों जब बराबर हो गया होगा, करंट की वजह से इधर टॉर्क और स्प्रिंग के वजह से इधर का टॉर्क जब दोनों बराबर हो गया होगा तब ना ये यहाँ पे कांटा मेरा रुक गया।
और नहीं तो क्या होता, और आगे चला गया होता करंट की वजह से, तो पूरा यहाँ सट जाता। नहीं तो ये यहाँ से जा रहा है, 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 करंट है तो करंट की वजह से current carrying coil magnetic field में तो टॉर्क महसूस हुआ, तो ये घूम रहा है, ठीक है, घूम रहा है। तो जैसे जैसे ये घूम रहा है भाई, स्प्रिंग भी तो टाइट हो रहा है, स्प्रिंग भी तो काउंटर टर्क लगाना चाह रहा है। काउंटर टर्क मतलब इधर के टर्क के एवज में उल्टा टर्क। तो जब स्प्रिंग का इधर का टर्क और इधर का ये करंट की वजह से टर्क दोनों बराबर हो जाएगा तो वहाँ पे कांटा ये रुक जाएगा। तो हमको यहाँ पे क्या आते हैं, टॉर्क ड्यू टू क्या, स्प्रिंग, स्प्रिंग भी टॉर्क लगा रहा है और स्प्रिंग जो टॉर्क लगा रहा है वो टॉर्क बराबर होगा मेरा के फाई, के इंटू फाई। यहाँ पे के जो है मेरा वो आ, स्प्रिंग कांस्टेंट है, ठीक है। जैसा कि आपने क्लास इलेवेंथ फिजिक्स में न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन में पढ़ा होगा, क्या कहते हैं, जो स्प्रिंग के द्वारा जो फोर्स लगता है, स्प्रिंग फोर्स लगता है के एक्स या माइनस के एक्स बोले तो ना। जैसे कि अगर स्प्रिंग है तो क्या कहते हैं, स्प्रिंग में यहाँ ने, नेचुरल पॉइंट से जितना ज़्यादा डिस्टेंस खींचेंगे, जितना एक्स डिस्टेंस तक खींचेंगे उतना ज़्यादा स्प्रिंग उल्टा डायरेक्शन में फोर्स लगाता है। उसी तरीके से यहाँ पे ये हो गया एंगल और ये हो गया स्प्रिंग कांस्टेंट। तो जितना ज़्यादा, ये तो सर्कुलर है ना, तो जितना ज़्यादा एंगल ये घूमेगा स्प्रिंग, जितना ज़्यादा एंगल ये घूमेगा स्प्रिंग, उतना ज़्यादा टॉर्क स्प्रिंग लगाएगा। तो जितना ज़्यादा इसको मेठेंगे उतना ज़्यादा ना स्प्रिंग इधर से टॉर्क लगाने का कोशिश करेगा। क्या, जैसे कि सिंपल प्लेन वाला जो सीधा वाला स्प्रिंग होता है उसमें जितना ज़्यादा खींचेंगे उतना ज़्यादा ना स्प्रिंग फोर्स लगाना चाहेगा बैक में। उसी तरीके से ये सर्कुलर वाले में क्या है, जितना ज़्यादा इसको अमेठेंगे उतना ज़्यादा ही ना तगड़ा टर्क लगाना चाहेगा ये सर्कुलर वाला स्प्रिंग। तो ये यहाँ पर, वहाँ पर तो क्या था मेरा जनरल वाले सीधा वाला स्प्रिंग में क्या होता है, स्प्रिंग कांस्टेंट गुना डिस्टेंस। तो यहाँ पर तो वो तो जनरल फोर्स था ना, सीधा डायरेक्शन में फोर्स। तो यहाँ सर्कुलर है तो सर्कुलर फोर्स ही तो होता है एक तरह से रोटेशन, या सर्कुलर वाला फोर्स एंगुलर फोर्स एक तरह से टर्क हो गया, और इस स्प्रिंग कांस्टेंट वही है। और रही बात डिस्टेंस की, तो ये लीनियर डिस्टेंस था, ये एंगुलर डिस्टेंस, एंगल में डिस्टेंस। तो जितना ज़्यादा एंगल घुमाएंगे उतना ज़्यादा टॉर्क लगेगा, और टॉर्क बराबर होता है के इंटू फाई। जब दोनों बराबर हो जाएगा, यहाँ पे आकर के ये रुक जाएगा, तो इधर का लगने वाला करंट के द्वारा टर्क और स्प्रिंग के द्वारा इधर का टर्क दोनों बराबर हो जाएगा। तो ये दोनों जब बराबर हो जाएगा उस पॉइंट पे, तो हम लोग लिख सकते हैं के फाई इज इक्वल टू क्या, N I A I into B, ऐसा लिख सकते हैं कि नहीं। यहाँ से अगर आप देखो तो क्या चीज़ नोटिस कर सकते हो कि जो करंट है, करंट बराबर क्या फार्मूला आएगा, यहाँ से आप देखो तो ये एन ए और बी ये तीनों इसके डिवाइड में हो जाएगा, तो के by N A B into क्या लिख सकते हो आप, फाई।
है कि नहीं। ये जो है ना के बाय एन ए बी, इसको galvanometer कांस्टेंट बोला जाता है। के बाय एन ए बी इसको बोला जाता है galvanometer कांस्टेंट। तो आई बराबर जी फाई इसको बोल सकते हैं। ये जी है मेरा क्या, जी बराबर, जी बराबर के बाय एन ए बी। अच्छे तरीके से नोट्स में लिखा हुआ है, वहाँ से देखोगे आप तो और भी समझ में आएगा आपको। तो ये तो हो गया स्प्रिंग का कांस्टेंट, ठीक है। galvanometer कांस्टेंट किन किन बातों पे निर्भर करता है, स्प्रिंग कांस्टेंट पे, फिर उसके बाद नंबर ऑफ टर्न कितना ज़्यादा है कॉइल में, ठीक है, और कॉइल का क्रॉस, कॉइल का जो एरिया है वो कितना है, और मैग्नेटिक फील्ड कितना है, इन सब चीज़ों पे निर्भर करता है। और मैग्नेट जब हम लोग ध्यान बनाते हैं कोई भी galvanometer को, तो मैग्नेटिक फील्ड कितना रखना नहीं रखना अपने हाथ में है, एरिया कितना लेना है कॉइल का अपने हाथ में है, नंबर ऑफ टर्न कितना करना है वो भी अपने हाथ में है। और ये के जो है स्प्रिंग कांस्टेंट, ये बताता है क्या कि जो स्प्रिंग आपने इस्तेमाल किया ना वो कितना लूज़ है या टाइट है। बहुत सारा स्प्रिंग होता है क्या कि वो कड़ा होता है घुमाने में, और बहुत सारा होता है लूज़ होता है। तो जो जितना लूज़ होगा, सॉफ्ट होगा स्प्रिंग, उसके लिए के का मान उतना कम होगा, ठीक है। तो के कम होगा तो galvanometer कांस्टेंट भी क्या होगा, कम होगा, यानी कि वो स्प्रिंग से बहुत ईजिली घूम जाएगा। तो जैसे ये था, galvanometer को हिलाने से भी कांटा हिल जाता था उसका, तो इसका मतलब वो बहुत लूज स्प्रिंग है। अच्छा है, चलो कोई बात नहीं। तो ये मेरा करंट यहाँ से हमको पता चला कि जो करंट है वो प्रोपोर्शनल हो गया किसके, आ, एंगल के, या यूँ कहें कि एंगल जो है आ, वो प्रोपोर्शनल हो गया किसके, करंट के, एक ही बात है, ठीक है। तो यहाँ से एक चीज़ समझ में आया। अब देखो तो जित ये एंगल और करंट में सीधा संबंध है, इसका मतलब जितना ज़्यादा करंट यहाँ से पास करेगा कॉइल में उतना ज़्यादा एंगल ये ऐसे करके घूमेगा, और जितना ज़्यादा करंट पास करेगा उतना ज़्यादा एंगल घूमेगा, और उतना ज़्यादा एंगल घूमेगा घूमेगा तो हमको पता चल जाएगा कि अच्छा आ, मतलब एक डिग्री ऐसा हम लोग बना करके रखे हुए हैं कि एक डिग्री घूमा, अच्छा मतलब एक एम्पियर करंट, दो डिग्री जो जब दो एम्पियर करंट जाएगा तो दो डिग्री घूमेगा, ऐसा बनाए हुए हैं galvanometer कि जब पाँच डिग्री करंट, पाँच एम्पियर का करंट जाएगा तो पाँच डिग्री ये घूमेगा, जब दस एम्पियर का करंट जाएगा तो दस डिग्री ये घूमेगा, ऐसा करके बना लिए। और यहाँ पे इस तरीके से ऐसे करके एंगल एंगल के हिसाब से ऐसे करके लिख दिए। तो जब ये कांटा क्या बोलते हैं, मान लो यहाँ पर है, इसका मतलब बीस एम्पियर करंट, जब ये कांटा यहाँ पे है तो तीस एम्पियर करंट पास कर रहा है, और जितना ज़्यादा करंट पास करेगा उतना ज़्यादा एंगल से नहीं ये घूमेगा, उतना ज़्यादा टर्क होगा। तो जितना ज़्यादा करंट पास करेगा उतना ज़्यादा एंगल होगा, और इस एंगल को बोलते हैं डिफ्लेक्शन एंगल। क्या बोलते हैं, डिफ्लेक्शन एंगल। तो जितना ज़्यादा करंट पास करेगा उतना ज़्यादा डिफ्लेक्शन एंगल भी होगा, ठीक है। अच्छा, लास्ट अब एक बात और कर लेते हैं। एक होता है करंट सेंसिटिविटी या galvanometer का सेंसिटिविटी, ठीक है। करंट सेंसिटिविटी सब कुछ लिखा हुआ है पीडीएफ में, तो घबराने की जरूरत नहीं। करंट सेंसिटिविटी या फिर galvanometer का सेंसिटिविटी के बारे में बात कर रहे हैं। तो देखो आप एक चीज़ नोटिस करो कि क्या बोलते हैं, एंगल जो है, ये करंट सेंसिटिविटी ये क्या होता है, या फिर galvanometer का सेंसिटिविटी क्या होता है कि deflection per unit current, deflection per unit current, ये कहलाता है मेरा क्या, galvanometer का सेंसिटिविटी, सेंसिटिविटी ऑफ galvanometer. ऐसे भी आप लिख सकते थे इसको, सेंसिटिविटी, ठीक है, ये लिखने के बजाय सेंसिटिविटी ऑफ galvanometer, ठीक है, पीडीएफ में है अच्छे तरीके से लिखा हुआ, इसलिए हम यहाँ पे ऐसे जनरली लिख दिए, ठीक है। Deflection angle per unit current, deflection angle per unit current, यानी कि प्रत्येक एम्पियर करंट के लिए कितना एंगल से डिफ्लेक्ट करता है, यही बता, यही है क्या सेंसिटिविटी। मान लो अगर क्या कहते हैं ऐसा हम galvanometer बनाएं जो कि एक एम्पियर का करंट देने के बाद एक डिग्री घूमता है और एक डिग्री ऐसे करके घूमता है, ठीक है। तो जब एक डिग्री घूमेगा और हम उसी एक डिग्री को ही एक एक डिग्री पर ये बनाए हुए हैं, तो एक डिग्री ऐसे घूमेगा तो समझ जाएंगे अच्छा एक एम्पियर का करंट है। और एक galvanometer ऐसा बनाए हैं कि मतलब अगर एक एम्पियर करंट नहीं भाई, 0.1 एम्पियर अगर करंट होगा तो एक डिग्री से घूम जाएगा। तो 0.1 एम्पियर का करंट तो बहुत छोटा सा करंट है, वो छोटा सा भी करंट पास करेगा तो एक डिग्री घूमेगा। इसका मतलब, और हम तुरंत पकड़ लेंगे तो इसका मतलब समझ में आ गया कि अच्छा ऐसा वो जो galvanometer है ना भाई, वो तो 0.1 एम्पियर का भी करंट अगर उससे पास करेगा ना, छोटा सा भी करंट उससे पास करेगा तो बहुत डिफ्लेक्शन शो करता है वो। तो इसका मतलब उस, वो काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव है, एकदम थोड़ा थोड़ा सा करंट को भी पकड़ लेता है, सेंस कर लेता है ना। तो करंट के लिए जितना ज़्यादा यूनिट करंट के लिए जितना ज़्यादा डिफ्लेक्शन होगा वही कहलाएगा मेरा क्या, sensitivity of galvanometer. Deflection angle per unit current, ये जितना ज़्यादा होना चाहिए, यानी यूनिट करंट के लिए डिफ्लेक्शन एंगल जितना ज़्यादा होगा वही कह, वो उतना ज़्यादा सेंसिटिव galvanometer होगा ना। अच्छा, तो छोटा से छोटा करंट भी पास कर लेगा। देखो ना आप ये वाला कुछ चीज़ को देखो ना आप, ऐसे भी समझ में आ रहा होगा आपको, नहीं लग रहा कि बेचारा ऐसे करके भी हिल जा रहा है तुरंत तुरंत में भी, तो यानी हल्का सा भी करंट देंगे तो ये एकदम डिफ्लेक्शन शो करेगा, यानी काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव है ये, है कि नहीं। और जो भोथर होगा कितना हिला तो जल्दी हिलेगा नहीं क्या। तो अब ये deflection angle per unit current मेरा सेंसिटिविटी कहलाता है galvanometer का। तो ये फाइव बाय आई कैसे निकालेंगे भाई, फाइव बाई आई? तो चूंकि हमारे पास एक रिलेशन है, एक रिलेशन है I is equal to K by N A B I into क्या फाइव। यहाँ से आई को इधर भेज दो तो ये दोनों इधर आ जाएगा, तो N A B by K I is equal to क्या फाइव बाय आई। तो phi by I is equal to हम लोग phi by I is equal to हम लोग क्या लिख सकते हैं, एन ए बी बाय क्या के।
जितना ज़्यादा सेंसिटिव होगा क्या बोलते हैं galvanometer, उतना ही छोटा से छोटा करंट को भी वो सेंस करने में सक्षम होगा, है कि नहीं। तो सेंसिटिविटी galvanometer का हाई होना चाहिए ताकि वो थोड़ा से थोड़ा करंट भी अगर पास करे तो फट से कांटा हिल जाए, पता चल जाए। तो सेंसिटिविटी हाई होना चाहिए। सेंसिटिविटी हाई होने के लिए सेंसिटिविटी, तो सेंसिटिविटी तो यही ना है मेरा फाइव बाई आई, ये बराबर क्या है एन ए बी बाई क्या के। और सेंसिटिविटी हाई होने के लिए क्या होना चाहिए भाई, तो कभी-कभी सवाल में पूछ सकता है नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा होना चाहिए, ज़्यादा कॉइल में नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा होना चाहिए, और कॉइल का एरिया ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। और क्या है, मैग्नेटिक फील्ड का मान ज़्यादा होना चाहिए, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मैग्नेट का इस्तेमाल करना चाहिए। और क्या, के का मान कम होना चाहिए। के का मान कम होने का मतलब, के का मान कम होगा तो स्प्रिंग उतना ज़्यादा सॉफ्ट होगा ना, उतना ज़्यादा सॉफ्ट होगा तो हल्को से ताकत लगेगा, हल्का सा भी करंट लगेगा, टॉर्क लगेगा तो फट से स्प्रिंग क्या हो जाएगा, घूम जाएगा। तो हम लोग क्या आते हैं, अगर galvanometer का सेंसिटिविटी बढ़ाना चाहते हैं, मान लो एक galvanometer ये बनाए, एक दूसरा galvanometer बनाना चाहते हैं और चाहते हैं कि उसका सेंसिटिविटी काफ़ी ज़्यादा हो, पहला वाला एक galvanometer बनाए हैं उसके तुलना में दूसरा वाला galvanometer का सेंसिटिविटी ज़्यादा हो, तो उसके लिए क्या करेंगे, उसमें नंबर ऑफ टर्न्स थोड़ा सा बढ़ा देंगे। मान लो दो गो galvanometer हमको बेचना है, एक का दाम हमको रखना है दो सौ रुपया, एक का दाम रखना है हमको पाँच सौ रुपया, तो जिसका पाँच सौ रुपया रखेंगे उसमें क्या करेंगे, नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ा देंगे, उसमें एरिया थोड़ा सा लूप का बढ़ा दिए करेंगे, मैग्नेट थोड़ा ज़्यादा पावरफुल रखेंगे ना, के का मान कम, यानी कि जो इस हम लोग जो स्प्रिंग इस्तेमाल करेंगे वो थोड़ा सा सॉफ्ट स्प्रिंग रखेंगे। ये जितना ज़्यादा सॉफ्ट होता है स्प्रिंग, के का मान उतना कम होता है, के का जितना मान कम रहेगा सेंसिटिविटी उतना ज़्यादा हो जाएगा। तो ये सब बढ़ाएंगे। सेंसिटिविटी अगर हम बढ़ाना चाहते हैं तो उसके लिए नंबर ऑफ टर्न बढ़ाना होगा, एरिया बढ़ाना होगा और मैग्नेटिक फील्ड बढ़ाना होगा, यानी कि स्ट्रॉन्ग मैग्नेट इस्तेमाल करना होगा, और स्प्रिंग को थोड़ा सॉफ्ट रखना पड़ेगा, यानी के का मान को कम करना पड़ेगा। तो खैर क्या है, इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो आप ले सकते हो, लिए चलो ठीक है। उम्मीद करते हैं ये सब galvanometer के बारे में थोड़ा बहुत भी समझाने में हम सक्षम रहे होंगे। जहाँ भी कुछ कमी रह गया होगा तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर आप हमसे पूछ लेना, आपको हम बता दिया करेंगे, ठीक है, बेझिझक रहना है। अच्छा एक बात और, इसके बाद एक वीडियो और बचता है कि galvanometer के मदद से आमीटर या फिर वोल्ट मीटर कैसे बनाया जाए। ये एक लास्ट वीडियो बन जाता है, बच जाता है। अगर आप क्या कहते हैं उसको पढ़ पाते हो तो भी ठीक, नहीं नहीं पढ़ना चाहिए भाई <laughs> क्या बोल रहे हैं हम। चलो ठीक है, फिर मिलते हैं अगले वाले वीडियो में जिसमें हम लोग galvanometer को वोल्ट मीटर या फिर आमीटर में कन्वर्ट करेंगे। वो आखिरी वीडियो होगा क्लास का, ठीक है। चलो ठीक है फिर, bye bye, best of luck, ध्यान रखना अपना। पसंद आया होगा थोड़ा बहुत भी तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और शेयर भी करना। हम चैप्टर से क्या आते हैं, एनसीईआरटी का सारा एग्जाम्पल एक्सरसाइज सब कुछ कर सकते हो। और एक खास बात ध्यान रखना, आप तुरंत एक काम करना कि आप बोलोगे सर ये तो पढ़ा दिए, एनसी कोई क्वेश्चन न्यूमेरिकल नहीं कराए, तो आप एनसीईआरटी का एक्सरसाइज नंबर 4.10, ठीक है, एक्सरसाइज नंबर 4.10, ठीक है, उसको बना लेना आप।
तो फिर आपका क्या बोलते हैं, इसके आधारित तुरंत एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन हो जाएगा, अच्छा रहेगा आपके लिए। Bye bye.